नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Vishwakarma. दोस्तों स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग जानेंगे गीजर के बारे में और इसमें कौन-कौन से पार्ट हैं, उनका नाम क्या है और उनका कार्य क्या है। तो दोस्तों जानने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों टाइम न वेस्ट करते हुए आइए जानते हैं। तो दोस्तों इसका नाम गीजर है और इसका अधिकतर प्रयोग ठंडे पानी को गर्म करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। और दोस्तों इसे घरों में, बाथरूम में, किचन में गर्म पानी प्राप्त करने के लिए इसे दीवार पर टांग करके इसे नल से फिट किया जाता है। तो दोस्तों अब जानेंगे इसके कौन-कौन से भाग हैं, उनका नाम क्या है और गीजर किस धातु का बना होता है और इसमें हीटिंग एलिमेंट क्या है। तो दोस्तों इसके भागों के नाम है fusible plug, vent pipe, heating element, glass wool, thermostat, pressure release valve, drain pipe cover, inlet और आउटलेट। और दोस्तों इसकी बॉडी माइल्ड स्टील की चादर से बनी एक बेलनाकार बर्तन होता है और बर्तन के बाहरी भाग पर सफ़ेद पेंट कर दिया जाता है। और दोस्तों इस बर्तन के अंदर एक और बेलनाकार बर्तन होता है जो तांबे के सीट का बना होता है। और दोस्तों इस तांबे के बर्तन के अंदर के भाग पर टीन की परत चढ़ाई जाती है जिससे तांबे के सीट पर कोरोजन प्रभाव उत्पन्न नहीं होता। और दोस्तों दोनों बर्तनों के बीच में एक उष्मारोधी ग्लास वूल यानी शीशे की रुई भरा जाता है और इसमें एक यू आकार की जल निकास पाइप लगी होती है और ऊर्ध्वाधर आकृति में जल प्रवेश पाइप लगी होती है और इसके बेस पर ही एक थर्मोस्टेट युक्ति लगी होती है जो इमर्सन रॉड के श्रेणी क्रम में यानी सीरीज में जोड़ा जाता है। और दोस्तों गीजर में यू आकृति के पाइप का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि गीजर में थोड़ा पानी शेष बच जाता है जिससे गीजर को ऑन करने पर हीटिंग एलिमेंट खराब नहीं होता। अब दोस्तों जानेंगे थर्मोस्टेट के बारे में और थर्मोस्टेट कहाँ पर फिट होता है। तो दोस्तों इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों इसके भागों के नाम है gasket, bolt, earth, flange, thermostat, neutral. और दोस्तों गीजर के फ्रंट साइड में थर्मोस्टेट लगा होता है। अब दोस्तों जानेंगे थर्मोस्टेट क्या है और इसका कार्य क्या है, इसके बारे में हम लोग अच्छी जानकारी प्राप्त करेंगे।
तो दोस्तों इसका नाम है थर्मोस्टेट और इसे हीटिंग एलिमेंट के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। और दोस्तों इसका प्रयोग यदि तापमान निर्धारित मान से अधिक तापमान होता है तो थर्मोस्टेट हीटिंग एलिमेंट को ऑफ कर देता है। अब दोस्तों जानेंगे गीजर में कौन सा कॉयल लगा है और यह किस धातु का बना होता है। तो दोस्तों इसका नाम है हीटिंग एलिमेंट और इसे हीटिंग कॉयल भी कहते हैं। और इसका प्रयोग वाटर यानी पानी को गर्म करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। और दोस्तों यह नाइक्रोम धातु का बना होता है। और दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।